पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot के OSD Lokesh Sharma ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot पर फोन टैपिंग मामले में कई आरोप लगाए। Lokesh Sharma ने कहा, पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot के कहने पर मैंने ऑडियो मीडिया में सर्कुलेट किया। वहीं मुझे भरोसा दिलाया गया कि हम सुप्रीम कोर्ट तक जाएंगे, लेकिन अब मैं अकेला परेशानी झेल रहा हूं। इस वजह से मुझे आज खुलासा करना पड़ा। और Lokesh Sharma ने कहा, बीजेपी को बदनाम करने की कोशिश की गई, जबकि वास्तविकता ये नहीं थी। केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत और sachin pilot पर आरोप लगाए गए। पेपर लीक मामले में भी लोगों को बचाने की कोशिश की गई।
फोन टैपिंग मामले में पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot के OSD Lokesh Sharma ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, वो हमारे साथ मौजूद है, उनसे बातचीत करते हैं। सर, लंबे समय तक आप ये कहते रहे कि ये ऑडियो कहाँ से आई मुझे नहीं पता, सोशल मीडिया से ली या किसी भी तरह से सर्कुलेट की, लेकिन आज जब दो दिन लोकसभा चुनाव में है, तेरह सीटों पे वोटिंग होनी है और वही लोग भी उम्मीदवार हैं जो आपके आपके खिलाफ जिन्होंने केस दर्ज किया था, ये टाइमिंग बड़ा जबरदस्त है सर जब आप ashok gehlot के खिलाफ आरोप लगा रहे हैं।
देखिए, पहले मैं निर्देशों की पालना कर रहा था। जो मुझे निर्देश दिए गए थे कि आपको एक कहानी सुनानी है कि ऑडियो क्लिप्स कहाँ से आई हैं, हमारा कहीं कोई नाम नहीं आना चाहिए। और वो ठीक भी बात है, हर व्यक्ति ये चाहता है कि जब ऐसे घटनाक्रम हो तो जो करने वाला व्यक्ति है वो खुद अपने ऊपर ले, कोई अपनी कहानी सुनाए किसी भी रूप में। लेकिन मैंने, क्योंकि मैं उनके अधीन काम कर रहा था और मेरी नैतिक जिम्मेदारी थी उनके निर्देशों को पालन करना, और मैंने वो पालन किया। जहाँ तक आज आप पूछ रहे हैं कि आज ये सब कुछ क्यों किया जा रहा है, जैसा कि मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी बताया कि पिछले कई महीनों से, ये सिर्फ अभी की बात नहीं है, पिछले कई महीनों से मुझे पूरी तरह से अकेला छोड़ दिया गया। जिस व्यक्ति ने मुझे ये आश्वासन दिया था या जो पहले ये कहते थे शुरू में कि हम सुप्रीम कोर्ट तक चले जाएंगे, आप चिंता मत करना, जब वही किनारा कर लें, वही इन सब चीज़ों पे बात करना छोड़ दें और बिल्कुल अकेला छोड़ दें, तो ऐसे में वो व्यक्ति क्या करेगा जिसका कोई दोष ही नहीं है। जो कृत्य मैंने किया ही नहीं उसका पूरा आरोप मैं अपने सर के ऊपर लेके घूमता रहूं, उस बोझ को लेके चलता रहूं, और जिसकी वजह से मैं और मेरा परिवार मानसिक रूप से रोज प्रताड़ित होता रहे, इस दंश को झेलता रहे, इस वजह को सोचता रहे कि भाई हमने ऐसा क्या किया, हमने तो अपनी भूमिका का निर्वहन किया, हमने सरकार बचाई, उनके कहने से सब कुछ किया, तो आज कम से कम साथ खड़ा होके ये भरोसा दिलाने का दायित्व तो उन्हीं का था ना कि आप आज भी चिंता मत करो। लेकिन अब तो इस बारे में बात तक करना कोई उचित नहीं समझता। किसी ने मुझसे पिछले, पिछले छह महीने से ज्यादा हो गए, किसी ने मुझसे इस बारे में कभी बात नहीं की कि उस केस से संबंधित क्या होना है, क्योंकि सबकी राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं पूरी हो गई। मुख्यमंत्री जी मुख्यमंत्री रह लिए पूरे पांच वर्ष, बाकी जो मंत्री थे, जो एमएलएज थे, जो सरकार थी वो पूरी बची रही, कार्यकाल पूरा हो गया, तो अब आवश्यकता रही नहीं ना उन्हें, ना तो इस सारे ऑडियो की या जो भी हमने किया उसको प्रोटेक्ट करने की या उसमें अपनी जिम्मेदारी निभाने की उनकी आवश्यकता उन्हें ये महसूस हुआ कि अब खत्म हो चुकी है, अब इसे अकेला छोड़ दिया जाए, तो वही किया। और जो वजह रही,
विधानसभा विधानसभा चुनाव खत्म हुआ, उसके बाद आपने आरोप लगाया कि ashok gehlot की वजह से चुनाव हारे। अब फोन टैपिंग में आप कह रहे हैं कि ashok gehlot ने मुझे ऑडियो दी और वो मैंने लीक की। तो सर ये लोकसभा चुनाव से पहले ही क्यों, ये आ, काफी गैप हो गया आपको?
विधानसभा चुनाव के परिणाम वाले दिन मैंने शाम को, आप सभी को याद होगा कि जब मुख्यमंत्री जी राजभवन जाके अपना इस्तीफा दे चुके गवर्नर को, उसके बाद मैंने अपने सोशल मीडिया, सोशल प्लेटफॉर्म्स पे वो स्थितियाँ और उन परिस्थितियों का चित्रण उन भावनाओं के रूप में व्यक्त किया जिनमें पूरी तरह से ये बताया गया कि हमारी कमियाँ क्या थी, हमारी खामियाँ क्या थी, हम कहाँ चूक गए। आपको सब कुछ बता दिया गया था, सारा कुछ आपको लिखित में दे दिया गया था। आज भी अगर कोई मुझसे चाहे तो मैं वो रिपोर्ट किसी को प्रस्तुत कर सकता हूँ कि मैंने अपनी रिपोर्ट में क्या-क्या दिया था। तो जब स्पष्ट रूप से ये आपको बता दिया गया कि टिकट्स को रिपीट नहीं करना चाहिए, बावजूद उसके आपने अपनी हठ धर्मिता के चलते अपने मनमानी की और उन्हीं लोगों को टिकट रिपीट करवाए जो चुनावों में बुरी तरह हारे। आपको पता है हार का मार्जिन तीस हजार, पैंतीस हजार, चालीस हजार मंत्री हारे हैं, क्योंकि उस वक्त में जो हमने रिपोर्ट दी उसमें स्पष्ट कहा था कि सरकार के प्रति और मुख्यमंत्री के प्रति जनता में नाराजगी नहीं है, लोगों में व्यक्तिगत रूप से उस स्थान के जनप्रतिनिधि, विधायक या मंत्री के खिलाफ, उस स्थानीय विधायक, जनप्रतिनिधि और मंत्री के खिलाफ गुस्सा है, नाराजगी है। उसे दूर करने का तरीका यही है कि व्यक्ति को बदल दिया जाए, नए चेहरों को मौका दिया जाए, जिनको 25-25, 30-30 वर्ष हो गए और अब लोग उनको चाहते नहीं हैं। ऐसी ऐसी घटनाएँ देखी कि जो लोग पत्थर फेंक रहे हैं गाड़ियों पे, लोगों को काले झंडे दिखाए जा रहे हैं, उनकी मुर्दाबाद हो रही है। तो जो व्यक्ति अपने विधानसभा क्षेत्र में घुस नहीं पाए, वहां उसका इतना विरोध हो, हम उसको वापस टिकट देके अपने पैरों पे कुल्हाड़ी नहीं मार रहे हैं क्या? तो वो करके हमने क्या हासिल कर लिया? इस प्रदेश में जो सरकार वापसी कर सकती थी, जो रिपीट हो सकती थी, हमने उसे खो दिया। तो कम से कम ये बताऊं तो सही ना। मुझे लोगों ने कहा, आज एक और आपको बताना चाहता हूं, मैं नीचे इस बात को बोलने से चूक गया कि जिस दिन मैंने वो 3 दिसंबर की शाम को ये अपने, अ, सोशल प्लेटफॉर्म पे जो भावना व्यक्त की, उसके अगले दिन बहुत से विधायकों के, सिटिंग विधायकों के, मंत्रियों के, पूर्व विधायकों के मेरे पास फोन आए और मुझे इस बात के लिए उन्होंने मेरी पीठ थपथपाई और ये कहा कि पिछले 40 वर्ष की राजस्थान की राजनीति में ऐसा करने की हिम्मत कोई व्यक्ति नहीं कर पाया जो इस तरह से सच को सबके सामने ला सके। तो कहीं ना कहीं भावनाएँ तो सबकी वही थी, लेकिन कोई भी उससे व्यक्त नहीं कर पा रहा था। अगर आप इतना डरोगे, इतना सोचोगे, तो इस पार्टी को आगे ले जाने की हिम्मत कैसे कर पाओगे?
आपने ये भी कहा कि sachin pilot और गजेंद्र सिंह शेखावत को बदनाम करने के लिए ये साजिश रची गई थी पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot के द्वारा।
भाई, जो ऑडियो क्लिप्स मुझे दी इस पेन ड्राइव के माध्यम से और एक वो जो पेपर मुझे दिया, उसमें गजेंद्र सिंह का नाम था, जो तत्कालीन उस समय में केंद्रीय मंत्री थे, उनका नाम था कि वो उनकी वार्तालाप हुई है और उसमें विधायकों की खरीद फरोख्त करके सरकार को गिराने की षड्यंत्र और साजिश की जा रही है, ऐसा उसमें लिखा गया था उस पेपर में। मैंने उसी को सर्कुलेट किया। तो एक सिटिंग जो केंद्रीय मंत्री है और एक हमारे जो उप मुख्यमंत्री रहे हैं, आपने सीधा उनको कटघरे में खड़ा करने का प्रयास किया और ये परसेप्शन बनाने की कोशिश की कि सरकार को गिराने के लिए ये लोग मिली भगत कर रहे हैं, बीजेपी खरीद फरोख्त करना चाह रही है और sachin pilot उसमें शामिल हैं सरकार गिराने में। तो ये परसेप्शन आपने बनाने का प्रयास किया, उनकी छवि को बिगाड़ने का प्रयास किया। जोधपुर जैसे शहर में, देखिए, जोधपुर जैसे शहर में जहां अपनायत की इतनी बात होती है, वहां राजनीति का ये जो चेहरा था वो मुझे लगता है कि कोई किसी को देखने को भी नहीं मिलेगा। तो ऐसे हालात उत्पन्न हो गए कि हम अपनी कुर्सी को बचाने के लिए इस हद तक उतर गए।
आप ये भी कह रहे हैं कि जब पेपर लीक हुए थे गहलोत सरकार में, उनकी जानकारी भी मुख्यमंत्री के आसपास के लोगों को थी, मुख्यमंत्री को भी थी, लेकिन उन लोगों को बचाया गया और आप अब कह रहे हैं कि बीजेपी सरकार आई है, जांच करे तो मैं उनको भी सबूत दूंगा।
बिल्कुल, जब मैंने खुले रूप में मीडिया के सामने उन सबूतों को रखा है तो कोई भी जांच एजेंसी, चाहे वो वर्तमान सरकार कोई जांच करना चाहे और मुझसे उन सबूतों को लेना चाहे तो मैं सहयोग करूंगा, क्योंकि मेरी नज़र में प्रदेश के युवा का जो हित उस वक्त होना था, उनका जो नुकसान हो गया, उनके हितों पे जो कुठाराघात हुआ, मुझे लगता है कि युवा को आवश्यकता है न्याय मिलने की। अगर ये पता ही नहीं लगेगा, अगर वो दोषियों के ऊपर किसी तरह की कार्रवाई नहीं होगी, तो वो तो ठगासा महसूस करेगा ना कि मेरा तो जीवन बर्बाद हो गया। जिस परीक्षा के भरोसे मैं बैठा था और मैं अपने भविष्य को सुनिश्चित कर सकता था, मैं कहीं टीचर बनता, मैं कहीं कुछ और करता, यानी वो एक ऐसी परीक्षा थी जिसमें लाखों युवाओं ने पार्टिसिपेट किया था, लाखों युवाओं ने भाग लिया था, लेकिन उनका भविष्य चौपट हो गया। आधे से ज़्यादा लोग तो एज पार हो गए हैं, वो अब उस एग्जाम को नहीं दे पाएंगे।
तो उनको जानकारी थी मुखिया को, मुख्यमंत्री को, फिर भी उन्होंने कार्रवाई नहीं की, ऐसा आप कह रहे थे?
हाँ, उनको उनको बिल्कुल जानकारी थी। जो मैंने आपको एक क्लिपिंग सुनाई उसमें स्पष्ट रूप से उन्होंने ये कहा कि अरे भाई अपना ही तो आदमी है, सब कुछ वही तो है, तो अपना आदमी को बचाने के लिए आप सब कुछ दबा जाओ, ये तो प्रदेश के युवा के साथ अन्याय कर रहे हो।
पेपर लीक सहित तमाम चीज़ों को लेकर आरोप पूर्व OSD ने लगाए हैं पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot पर। देखते हैं तमाम चीज़ों का क्या कुछ असर इस लोकसभा चुनाव पे होता है, लेकिन हाल वो इस बात से इनकार कर रहे हैं कि लोकसभा चुनाव को लेकर पीसी नहीं है, पर तमाम चीज़ों का किस तरह से क्राइम ब्रांच पूछताछ लगातार कर रही है, तमाम चीज़ों को लेकर अभी कई और खुलासे होने बाकी हैं। कैमरा पर्सन तनुज के साथ विष्णु शर्मा, इंडिया न्यूज, जयपुर।